हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले हैं, एक सब्सक्राइबर ने हमसे कमेंट करके पूछा है कि उनको Axis Bank से जो है छः लाख का Personal Loan चाहिए पाँच सालों के लिए, तो उसका मंथली EMI क्या बनेगा ये कैलकुलेट करके हमको बताना है। फिर Axis Bank में इस समय Personal Loan में क्या इंटरेस्ट रेट वगैरह चल रहा है, इस समय जो है Axis Bank में Personal Loan के ऑफर वगैरह आप कैसे चेक कर सकते हो, तो यहाँ पे क्या Eligibility रिक्वायर होती है, क्या डॉक्यूमेंट वगैरह रिक्वायर होते हैं, क्या Processing Fees वगैरह लगेगी और कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस वगैरह वो क्या लगते हैं, तो इन सब के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल Desi Profit Talk को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं, आपको एक वेबसाइट के बारे में बताना चाहेंगे जिसका नाम है Desi loan all banks loan offer. इस वेबसाइट पर आपको हर बैंक का जो है Personal Loan का हो, कार लोन का हो, होम लोन का हो, टू व्हीलर लोन का है, education loan, saving account, credit card, इन सब के जो है ऑफर वगैरह आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे। तो जैसे कि मैं Axis Bank के Personal Loan पे जाता हूँ, देखिए यहाँ पे Personal Loan पे लिंक पे जाता हूँ, यहाँ पे आप सिंपली जो है सर्च करके भी जा सकते हो। यहाँ पे मैंने देखिए एक्सिस लिखा तो Axis Bank का home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card related जो है यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएंगे। तो देखिए आपको यहाँ पे कौन कौन से लिंक अवेलेबल हो जाएंगे। तो जैसे अगर आपको Personal Loan apply करना है डायरेक्ट तो आपके लिए डायरेक्ट अवेलेबल लिंक है, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं, आप डायरेक्ट जो है इस लिंक पे जाके सीधा अप्लाई कर सकते हो जाके। यहाँ पे instant personal loan है उसका जो है लिंक वगैरह है। यहाँ पे Personal Loan की Eligibility अगर आपको चेक करनी है चेक कर सकते हो। EMI Calculator करना है तो अप्लाई करके EMI भी कैलकुलेट कर सकते हो आप। यहाँ पे Personal Loan रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है Axis Bank से तो आप चेक कर सकते हो। Eligibility, interest rate and charges वगैरह देख सकते हो। फिर यहाँ पे ऑफर वगैरह जो है इस वेबसाइट पर आते रहते हैं तो ऑफर वगैरह भी आप जो है यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार जाइएगा ज़रूर चेकआउट करिएगा। अब हम चलते हैं यहाँ पे देख लेते हैं, सबसे पहले EMI calculate करने चलते हैं और यहाँ पे हम चलते हैं Personal Loan के सेक्शन पे, बेस्ट EMI Calculator पे। तो यहाँ पे लोन अमाउंट जो है डाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमको लोन अमाउंट चाहिए छः लाख का, तो छः लाख हमने लोन अमाउंट डाली। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए चलते हैं इनकी ऑफिशियल साइट पे। तो यहाँ पे देखिए इंटरेस्ट रेट जो Personal Loan की स्टार्टिंग होती है इंटरेस्ट रेट की, वो लगभग स्टार्टिंग होती है बारह परसेंट से, लेकिन इसके लिए सिविल स्कोर आपका जो है साढ़े सात सौ के ऊपर होना चाहिए, तभी जो आपको है इतने इंटरेस्ट रेट पर दिया जाएगा। वहीं अगर आपका सिविल स्कोर जो है डाउन होता जाएगा तो आपको देखो इंटरेस्ट रेट वगैरह जो है यहाँ से आपका बढ़ता जाएगा। तो आपको टोटल स्टार्टिंग जो बारह परसेंट से वो मैक्सिमम जो है इक्कीस परसेंट तक यहाँ पे जाएगा। तो अभी के लिए हमने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया है वो हमने लोएस्ट लिया हुआ है कि आपका सिविल स्कोर अगर ठीक ठाक है साढ़े सात सौ के ऊपर होगा तो आपको इतने इंटरेस्ट रेट पर मिल जाना चाहिए। तो बारह बारह परसेंट के इंटरेस्ट रेट पर लगभग हमने ले लिया यहाँ पे। अब लोन टेन्योर हमको पाँच साल के लिए लेना तो हम यहाँ पे पाँच साल सेलेक्ट कर लेते हैं। आप देखिएगा आपका मंथली EMI क्या बनेगा, तो मंथली EMI जो बनेगा वो बनेगा आपका तेरह हज़ार तीन सौ रुपए। टोटल इंटरेस्ट जो आपको पे करना पड़ेगा वो करना पड़ेगा दो लाख आठ सौ रुपए का। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट मिला के आठ लाख आठ सौ रुपए का यहाँ पे आपको जो है टोटल पेमेंट वापस करनी होगी बैंक को। फिर यहाँ पे प्रिंसिपल लोन अमाउंट देखिए आप परसेंटेज में होगा 74.9% जो आपने 6 लाख का लिया हुआ है, और टोटल इंटरेस्ट जो आप चुका रहे हो 2 लाख का वो होगा 25.1%। तो इस तरीके से आप डिटेल में जो है अपनी मंथली EMI कैलकुलेट कर सकते हो। फिर यहाँ पे नीचे आपने जितने भी ईयर्स के लिए लोन लिया हुआ है उसके यहाँ से प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अलग अलग चेक कर सकते हो। फिर नीचे आएगा तो यहाँ से अपना मंथली वाइज भी प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अलग अलग चेक कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छी वेबसाइट है और चाहो तो इसका प्रिंट भी आप यहाँ से निकाल सकते हो। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार जाइएगा और जरूर चेकआउट करिएगा। और यहाँ पे आप Personal Loan के अलावा कार लोन और होम लोन इनका भी जो है मंथली EMI डिटेल से कैलकुलेट कर सकते हो। अब हम चलते हैं यहाँ पे Personal Loan की कुछ जो है Eligibility देख लेते हैं। Axis Bank में क्या Personal Loan की Eligibility डॉक्यूमेंट वगैरह रिक्वायर होंगे। तो यहाँ पे देखिए अगर आप Personal Loan सैलरीड एम्प्लॉय हैं तो यहाँ पे जो है क्या Eligibility चाहिए होती है। तो सैलरीड एम्प्लॉय है, सैलरीड जैसे कोई डॉक्टर वगैरह है तो वो भी सैलरीड में ही आएंगे। Employ of public and private limited company, या आप सरकारी नौकरी करते हो या तो आप जो है किसी प्राइवेट कंपनी में काम करते हो, या तो गवर्नमेंट सेक्टर एम्प्लॉय हो, या तो public sector undertaking centre and local bodies इन पे हो, तो आप जो है Axis Bank से Personal Loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे मिनिमम एज जो रिक्वायर्ड होती है वो 21 साल और मैक्सिमम एज जो रिक्वायर्ड होती है 60 ईयर्स होगी। मिनिमम नेट मंथली इनकम जो है मिनिमम आपकी पंद्रह हज़ार रुपये होनी चाहिए, तभी आप जो है एक्सिस, Axis Bank में जो है Personal Loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पे देख लेते हैं डॉक्यूमेंट वगैरह क्या रिक्वायर होता है, तो डॉक्यूमेंट वगैरह के लिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर आप जैसे केवाईसी डॉक्यूमेंट में जैसे आप voter ID card, passport, driving licence या जो है अपना जॉब कार्ड वगैरह दे सकते हो। डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको passport, PAN card, Aadhaar card, school leaving certificate, birth certificate, driving licence, इनमें से आप डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए दे सकते हो। सिग्नेचर प्रूफ के लिए आप पासपोर्ट, पैन कार्ड या बैंकर वेरिफिकेशन, ये आप तीनों में चीज़ों में से कोई एक दे सकते हो। प्रूफ ऑफ इनकम के लिए देखिए लास्ट टू मंथ की जो है सैलरी स्लिप आपको दिखानी पड़ेगी। लेटेस्ट टू मंथ की बैंक स्टेटमेंट दिखानी पड़ेगी जिस भी अकाउंट में आपकी सैलरी जो है क्रेडिट होती होगी। वन ईयर का जो है एम्प्लॉयमेंट प्रूफ आपको दिखाना पड़ेगा। फिर अदर डॉक्यूमेंट वगैरह हैं जैसे आपको कंप्लीटली जो है फील्ड एप्लीकेशन फॉर्म देना पड़ेगा with latest passport size photo. फिर यहाँ पे सेल्फ अटेस्टेड भी करना होगा आपको ऑल डॉक्यूमेंट के लिए। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह होगा, ये आपकी Eligibility चाहिए होती है। तो अभी यहाँ देख लेते हैं आपकी Processing Fees वगैरह क्या लगेगी। तो जो Axis Bank में Personal Loan में आपको जो Processing Fees लगेगी वो डेढ़ परसेंट से दो परसेंट के अराउंड लगती है। Minimum Monthly Salary जो है रिक्वायर्ड होती है वो पंद्रह हज़ार रुपये होती है यहाँ पे Minimum Monthly Salary required. आप देखते हैं कुछ टॉप बैंक्स हैं उनसे कंपैरिजन कर लेके देख लेते हैं कि और भी बैंक है जो उनमें क्या Personal Loan के इंटरेस्ट रेट वगैरह चल रहे हैं इस समय। तो सबसे पहले आता है एच डी एफ सी बैंक जिसकी स्टार्टिंग होती है ग्यारह परसेंट से, S B I ten point three zero से स्टार्टिंग है फिफ्टीन पॉइंट वन जीरो परसेंट तक जाएगा। I C I C I bank ten point seven five से स्टार्टिंग होगी, Axis Bank ten point two five से स्टार्टिंग है, Kotak Mahindra bank ten point nine nine percent से स्टार्टिंग स्टार्टिंग है यहाँ पे, IndusInd bank ten point four nine, I D F C first bank ten point four nine to twenty five percent के अराउंड यहाँ पे, मिल सकता है आपको बजाज फाइनेंस को तेरह परसेंट और टाटा कैपिटल आपको ten point nine nine percent के इंटरेस्ट रेट पर दे रही। तो ये कुछ टॉप बैंक्स है जिनसे आप जो है Personal Loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे क्या देखिए आपको बेनिफिट्स वगैरह मिलेंगे, तो यहाँ पे मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन लगेगा। यहाँ पे मिनिमम मिनिमम आप जो है पचास हज़ार का लोन अमाउंट ले सकते हो। बैलेंस ट्रांसफर की भी यहाँ पे सुविधा अवेलेबल है। यहाँ पे Axis Bank में आप किस किस, किस चीज़ों के लिए जो है लोन ले सकते हो, तो यहाँ पे आप जो है आप कोई अपनी पर्सनल नीड के लिए, जैसे कि आपका कोई मेडिकल इमरजेंसी वगैरह है, वेडिंग वगैरह है, वेकेशन वगैरह आप जाना है, तो इन सब के लिए जो है आप यहाँ पे Personal Loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे अमाउंट मिनिमम पचास हज़ार और मैक्सिमम जो है चालीस लाख तक का जो है लोन अमाउंट आपको मिल सकता है। यहाँ पे आप मिनिमम वन ईयर और मैक्सिमम जो है फाइव इयर्स के लिए जो है यहाँ पे Personal Loan ले सकते हो। और यहाँ जो रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है लगभग ग्यारह परसेंट से इक्कीस परसेंट के अराउंड यहाँ पे आपको जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है। तो I hope आपको हमारी इन्फॉर्मेशन जो है वो पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। और इन दोनों ही साइटों पर बेस्ट EMI Calculator, अगर आपको मंथली EMI कैलकुलेट करना है और आपको किसी भी बैंक के home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan के ऑफर वगैरह जानने हैं तो आप इन इस वेबसाइट पर जो है चेकआउट कर सकते हो। तो इन दोनों ही वेबसाइटों का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो आज के वीडियो में बस इतना है और हमें कमेंट करके बताएगा कि आपको जो है और किस बैंक के बारे में जो है होम लोन, Personal Loan और कार लोन के बारे में जानना है तो हमारे किसी भी वीडियो के जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।